हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के शुरू में बात करने वाले upcoming C B R two fifty R R के बारे में। जी दोस्तों, C B R two fifty R R के बारे में जो है डिटेल में बात करने वाले हैं। दोस्तों बहुत दिन से इस बाइक का वेट हम कर रहे हैं कि भाई बाइक लॉन्च हो, बाइक लॉन्च हो, बाइक लॉन्च हो। एंड फाइनली दोस्तों C B R two fifty R R अब इंडियन मार्केट में बहुत जल्द आने वाली है और बहुत जल्द आपको ये बाइक इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगी। सो, आज के इस वीडियो में दोस्तों टू फिफ्टी आर आर के बारे में बात करने वाले हैं। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके और आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। सो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं, बात करते हैं टू फिफ्टी आर आर के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं सी बी आर जो इंडियन मार्केट में इसका जो वेट है वो बहुत सालों से है। देखिए सी बी आर एक बहुत ही बेहतरीन बाइक है, वेल मेंटेन बाइक और बहुत ही परफॉर्मेंस वाली बाइक है। और जाहिर सी बात है दोस्तों होंडा की बाइक है तो भाई इसमें जो आपको क्वालिटी आपको मिलेगी ना भाई इंजन की, वो बहुत बेहतरीन मिलेगी। और इस सेगमेंट में अगर निंजा 300 को या फिर आर थ्री भी लॉन्च हो गई, अगर उसको टक्कर देना है तो सिर्फ ये एक ही बाइक है जिसे जो है टक्कर दिया जाता है। और जाहिर सी बात है दोस्तों ये बाइक होंडा की बहुत ही अच्छी तरीके से उनको टक्कर देगी। ठीक, तो आज की वीडियो में बात करेंगे इस वीडियो के बारे में। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो को नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। ठीक, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इस बाइक के लॉन्च डेट के बारे में कि कब तक ये बाइक लॉन्च हो सकती है, क्या price रहेगा। देखिए टू फिफ्टी आर आर का जो price रहने वाला इंडियन मार्केट में वो लगभग जाने वाला है थ्री सिक्सटी, तीन लाख साठ हज़ार रुपये के आसपास की बाइक आपको एक्सशोरूम price देखने को मिलेगी। ठीक दोस्तों, बाकी इसका जो लॉन्च डेट है आपको मैं लास्ट में बताऊंगा, वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए बात करते हैं इस बाइक के बारे में। दोस्तों इसका जो डिज़ाइन है वो बहुत सुपर है। फ्रंट में इस बाइक में आपको डुअल एलईडी जो लाइट है उसको आपको बाइक में देखने को मिल जाती है, जो कि आपको बहुत ज़्यादा अच्छी देखने को मिल जाती है। डुअल एलईडी लाइट इसका मतलब परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा है और दिखती भी बहुत अच्छी है। जो टर्न सिंगल लैम्प है वो वो भी एलईडी आती है, प्लस एलईडी जो डीआरएल लाइट है वो भी आपको बाइक में देखने को मिल जाता है, जिससे बाइक का लुक भी अच्छा आता है, लाइट परफॉर्मेंस भी अच्छी आती है। फ्रंट में दोस्तों इस बाइक में आपको जो सस्पेंशन है वो आपको बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे। ठीक, आपको दोस्तों बता दूं इस बाइक में आपको फ्रंट में फोर्टी थ्री एम एम की यूएस है कि अप से डाउन जो सस्पेंशन है वो आपको फ्रंट में देखने को मिलता है। बात करें टायर साइज के बारे में, फ्रंट में दोस्तों इस बाइक में आपको हंड्रेड एटी, सौ अस्सी के आसपास के टायर साइज है जो आपको बाइक में देखने, सॉरी वन वन जीरो सेवेंटी के टायर साइज है जो कि आपको बाइक में फ्रंट में मिलता है। बात करें ब्रेकिंग के बारे में, आपको बता दूं दोस्तों इस बाइक में आपको ब्रेकिंग में डुअल चैनल एंटी लॉक जो ब्रेकिंग सिस्टम वो आपको बाइक में देखने को मिलेगा। डुअल चैनल ईबीएस के साथ में बाइक आने वाली है जो कि बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही अच्छी लगती है, क्योंकि परफॉर्मेंस बहुत अच्छी होती है डुअल चैनल एबीएस होने की वजह से। प्लेट साइज फ्रंट में थ्री टेन, तीन सौ दस एम एम के आसपास की प्लेट साइज आपको इस बाइक में फ्रंट में मिलेगी। अब आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ में वो दोस्तों इस बाइक का इंजन। आपको बता दूं इंजन टाइप में इस बाइक में आपको CBR में एम आपको बता दूं 249.7 सीसी का eight stroke sorry four stroke eight valve parallel twin engine parallel twin cylinder engine आपको बाइक में मिलेगा। मतलब दोस्तों डुअल सिलेंडर इंजन होने की वजह से इस बाइक की जो परफॉर्मेंस है ना वो आपको बहुत तगड़ी देखने को मिलने वाली है। आपको बता दूं ये मैक्सिमम पावर में लगभग 40.2 के आसपास का पीएस पावर जनरेट करेंगे, लगभग 35 के आसपास का जो टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है। यानी कि दोस्तों इस बाइक में आपको जो पावर एंड टॉर्क है वो भी आपको बाइक में बहुत ही अच्छा देखने को मिलने वाला है, जो कि मेरे हिसाब से दोस्तों इस बाइक की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रहेगी डुअल सिलेंडर होने की वजह से और होंडा का इंजन होने की वजह से। कूलिंग सिस्टम में बाइक में आपको लिक्विड कूल इंजन मिलने वाला है, फ्यूल सिस्टम में बाइक में एफआई मिलने वाला है जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। दोस्तों छह गियर के साथ में आएगी, इसमें आपको स्लीपर क्लच भी रहेगा, इसमें आपको क्विक शिफ्टर भी रहेगा, प्लस इस बाइक में आपको ई ट्वेंटी नॉर्म्स वाला जो इंजन है वो आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो इंजन दोस्तों इस बाइक का बहुत अच्छा होने वाला है। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात, जापानीज ब्रांड है तो भाई इंजन में कोई डाउट नहीं है, इंजन इसका बहुत ही प्रीमियम और बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। तो ये था दोस्तों इस बाइक का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन। अब चलते हैं दोस्तों इस बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस की तरफ एंड बात कर लेते हैं दोस्तों आपको ये बाइक कितना माइलेज निकाल कर दे सकती है। आपको बता दूं दोस्तों ये बाइक मिनिमम आपको माइलेज देगी लगभग 35 टू 40, जी हाँ 35 से 40 के आसपास का माइलेज ये दे देगी। होंडा की बाइक का माइलेज मिलेगा। टॉप स्पीड इसकी लगभग 190, 190 किलोमीटर पर आवर है। जीरो टू हंड्रेड में इस बाइक को लगभग 5.6 सेकंड के आसपास के लगते हैं, मतलब ड्यूक 390 को भी ये बहुत तगड़ा जो है टक्कर देने वाली है। रियर प्रोफाइल में दोस्तों टेल लाइट में बाइक में आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है। रियर में इस बाइक में आपको 150 60 के टायर साइज मिलते हैं। रियर में बाइक में 230 एमएम की डिस्क प्लेट मिलती है। रियर में आपको बाइक में मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलते हैं। बात करें इस बाइक के स्पीडोमीटर के बारे में। स्पीडोमीटर दोस्तों इस बाइक में आपको फुली जो डिजिटल मीटर है वो आपको बाइक में देखने को मिलेगा, जो कि आपको बाइक में काफ़ी सारे जो फीचर है आपको बाइक में देखने को मिलते हैं, जैसे speedometer, tachometer, trip meter, odometer, clock, ABS light, fuel gauge, service reminder, low oil indicator, low battery indicator, distance to empty indicator, ये सारे फीचर आपको बाइक में देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों आपको बता दूं इस बाइक की खास बात यही है कि भाई फीचर भी है, पावर भी है, लुक भी है, डिज़ाइन भी है और सबसे इंपॉर्टेंट होंडा की बाइक है तो इंजन क्वालिटी आपको बहुत सुपर मिलेगी। तो इसलिए CBR का वेट इंडियन मार्केट में बहुत ज़्यादा किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों फिलहाल कोई ऑफिशियल लॉन्च डेट तो नहीं है, बट अब दोस्तों ये बाइक आपको इंडियन मार्केट में बहुत जल्द देखने को मिलने वाली है, जो कि मुझे लगता है 3 से 4 महीने के अंदर आपको ये बाइक देखने को मिल जाएगी। बाकी कौन कौन इसका वेट करने वाला है प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।